One good afternoon and welcome back to my new vlog. तो ये जो वीडियो है ना, ये फ्राइडे का वीडियो है। दोपहर का वक्त था, मतलब दोपहर के वही साढ़े तीन पौने चार का ये टाइम रहा होगा। बच्चे स्कूल से आ चुके थे, हम लोगों ने लंच भी कर लिया था और बस अभी मैं यहाँ पर लगा रही हूँ कपड़े। तो सर्फ जो है पूरा ख़त्म हो चुका था, तो मैं क्या करती हूँ ना, सीधे ही चार किलो का जो पैकेट होता है सर्फ का वो मंगवा लेती हूँ, तो वो मेरा एक महीने से ऊपर जो है चल जाता है। सर्दियों में थोड़ा सा आ, कम चलता है क्योंकि सर्दियों के कपड़े थोड़ा ज़्यादा होते हैं, बट हाँ गर्मियों में जो है चल जाता है। और चार किलो का मंगाओ ना तो काफ़ी ठीक रहता है। इधर सारा सर्फ जो है ना मैंने एक बॉक्स में भर के रख लिया है। अब इस बीच ना हमारी हाउस हेल्पर आई थी जो दोपहर में भी बर्तन धोने के लिए आती हैं, तो वो बर्तन वगैरह धो के चली गई थी। यहाँ पर जो है मैं साथ के साथ बर्तन भी अरेंज कर रही हूँ। तो अब जैसे जैसे गर्मी आती है ना तो बर्तन भी जल्दी जल्दी सूख जाते हैं, प्रॉब्लम करते हैं सर्दियों में, जल्दी से बर्तन सूखते नहीं हैं। तो बस यहाँ पर जो है बर्तन अरेंज कर लूँगी तो मेरा किचन जो है ना वो फ्री हो जाएगा। और जब बर्तन सारे धुल गए ना उसके बाद बच्चों ने अपने टिफ़िन वगैरह निकाले। तो मुझे इतना गुस्सा आता है ना कि अपनी सारी चीज़ें ना टाइम पे निकाल लिया करो। बच्चे ना मतलब अगर इनको मैं दोपहर बोलूँगी ना कि तुम अपने टिफ़िन निकालो तो इनको शाम तक याद आती है कि हमने टिफ़िन भी निकालने होते हैं बैग से। तो सारे बर्तन धुल गए थे और फिर ये अपने अलग से जो है टिफ़िन वगैरह लेकर आए। लेकिन वही होता है कि बाद के बर्तन तो फिर मुझे ही धोने पड़ते हैं, तो वो मैं वॉश करूँगी, लेकिन अभी नहीं, वो मैं बाद में धोऊँगी। तो यहाँ पर देखिए किचन मेरी पूरी खाली हो चुकी है और अब ये है शाम का टाइम। तो कपड़े तो धुल गए थे बट मैंने ना बाहर सुखाए नहीं थे क्योंकि धूप बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही थी। तो अब ऐसा होता है गर्मियों में कि शाम के टाइम जो है अपना कपड़े डाल दो तो नेक्स्ट डे तक वो है सूख जाते हैं। और ये टाइम अच्छा भी लगता है थोड़ा आ, मतलब ठंडा ठंडा सा रहता है। दोपहर में तो बालकनी में आने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। इसके बाद ना सैटरडे को मेरा कोई भी वीडियो नहीं आया। एक्चुअली सैटरडे को हम लोग चले गए थे शॉपिंग करने के लिए। मतलब शॉपिंग क्या थी, बच्चों की ही शॉपिंग पूरी नहीं होती है। अप्रैल का जो महीना होता है, ये मार्च अप्रैल का इतना दुखी करने वाला महीना होता है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। हर सेशन बच्चों को न्यू बैग चाहिए होते हैं, मतलब एक के बाद एक खर्चे हैं ना वो वो ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं। अभी बुक्स वगैरह आई, उसके बाद देखा कि वंशिका की स्कूल ड्रेस है वो छोटी हो गई है, फिर अभी स्कूल ड्रेस लेकर आए, फिर बच्चों ने बोला न्यू बैग चाहिए, ये बैग भी ख़राब हो गए हैं, तो फिर वही बैग्स वगैरह उनके लिए लेनी थे, तो वो हम लोग चले गए थे मार्केट। उसके साथ फिर बच्चों का स्टेशनरी अलग से लेना पड़ता है, मतलब स्कूल से तो मिलता ही है, लेकिन अब बच्चे बड़े हो गए तो पेन वगैरह जो स्टेशनरी वगैरह होती है ना वो सारी जो है लेनी होती है। तो भाई इतना खर्च वाला महीना है ना, इतना ज़्यादा कि आप चाहोगे भी ना कि दो पैसे बचा लो, इस वाले मंथ तो बचते ही नहीं हैं। खैर यहाँ पर देखिए मैंने शाम को जो है पूजा वगैरह कर ली है। उसके बाद अब नवरात्रे आने वाले हैं ना, तो बस मैं लोबान वगैरह ख़रीद के ले आई हूँ। तो सैटरडे जब मैं गई थी तो मैं लोबान भी काफ़ी सारे पैकेट जो है लेकर आ गई थी। बहुत अच्छे होते हैं ये, सच में बोल रही हूँ, मतलब घर में ना जैसे बुरी नज़र वगैरह होना तो आप लोबान जलाइए रोज़। मैं तो कहती हूँ सुबह और शाम जलाइए। कुछ भी अगर आपको लगता है ना कुछ नेगेटिविटी है, घर में बरकत नहीं है या घर में नज़र लगी हुई है, देखो आ, मानने वाले मानते नहीं मानने वाले नहीं मानते, बट कहीं ना कहीं ना इन चीज़ों का एक इफ़ेक्ट आपकी लाइफ में पड़ता ज़रूर है। काफ़ी चीज़ें मैंने नोटिस की हुई है, इसीलिए मैं आप लोगों को बोल सकती हूँ। तो ये लोबान जलाने के बाद एक जो पॉजिटिविटी आती है ना, बीच में मैंने छोड़ दिया था इसको जलाना, एक तो मिल भी नहीं रही थी, जब भी मैं ऑर्डर कराने वाली होती थी ना तो ये आउट ऑफ स्टॉक हो जाती थी। तो इस बार मैं खूब सारे पैकेट एक साथ ही लेकर आई हूँ कि पूरा मंथ जो है वो चल जाए। तो ज़रूर जलाना, आप लोग भी जलाना, बहुत अच्छा लगता है। इधर देखिए रात को जो है वही डिनर की तैयारी हो रही है। तो खाने में मैं आज बनाने वाली हूँ आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी। तो मैंने फटाफट से शिमला मिर्च जो है वो कट कर दी है। आयरन की कढ़ाई ले ली है, मस्टर्ड ऑयल डाला है और यहाँ पर तब तक प्याज कट कर लेती हूँ। प्याज का लगाऊंगी तड़का। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि जब आप सब्ज़ी कट कर रहे होते हो तो आपको सडन ध्यान में आता है कि यार ये सब्ज़ी मैंने कट कर दी है, ये किसी और चीज़ के काम भी आ सकती है। तो ऐसे ही जब मैं शिमला मिर्च कट कर रही थी, मेरे दिमाग में एक आइडिया आ गया। थोड़ी सी शिमला मिर्च मैंने जो है अलग बचा के रख ली। आगे रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर पहले देखिए सब्ज़ी में लगा लेते हैं तड़का। मैंने थोड़ा सा जो है राई और थोड़ी सी हींग ऐड कर दी है, साथ में मैंने प्याज ऐड कर दिए हैं। अच्छे से जो है इनको गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे और जैसे ही ये हो जाएंगे गोल्डन ब्राउन, उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट जो है वो ऐड करेंगे। घर पे बना हुआ भी आप ऐड कर सकते हो, मेरे पास पैकेट ये रखा हुआ है। अब तो वैसे भी मैं लेकर आई जाती हूँ, थोड़ा सा ये होता है कि मेरे कामों में ना इन चीज़ों से हेल्प मुझे मिल जाती है। तो मैंने थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है, उसके बाद डाल दी है शिमला मिर्च और आलू कटे हुए, अच्छे से मिक्स किया है। इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक और बाकी के जो ड्राई मसाले होते हैं वो। फिर एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसको ढक के पकने देंगे। और टमाटर और चॉप्ड किए हुए टमाटर और हरी मिर्ची वो हम बाद में ऐड करेंगे जब तक सब्ज़ी पक जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पर सब्ज़ी ना गल चुकी थी और तब तक जो शिमला मिर्च मैंने बचाई हुई थी वो मैंने और बारीक कट कर ली थी, साथ में प्याज और लहसुन भी कट कर लिए थे। आज मैं फ्राइड राइस बनाने वाली हूँ। मेरे पास ना चावल थे, दिन के रखे हुए चावल, तो मैं सोची थी इनका क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, फिर अचानक से मेरे दिमाग में आ गया कि चलो मैं फ्राइड राइस बनाती हूँ। हालांकि फ्राइड राइस में तो काफ़ी सारी सब्ज़ी जो है डलती हैं, लेकिन मेरे पास इस समय सिर्फ शिमला मिर्च थी तो वही मैं डालूँगी। उससे पहले मैं कर लेती हूँ आटा तैयार, क्योंकि रोटियाँ तो बननी ही बनी है, रात को रोटी तो ज़रूर ही बनती है। और कोई खाए ना खाए, लेकिन हमारे घर में वेदांश है, उसको तो रोटी चाहिए ही होती है। तो कभी-कभी ऐसा होता है एक सिर्फ वेदांश के लिए भी मुझे आटा गूंदना पड़ता है। अब ये जो कढ़ाई है ना जिसमें मैंने सब्ज़ी बनाई थी, उसी में ही मैं फ्राइड राइस बनाने वाली हूँ। मस्टर्ड ऑयल लिया है, जैसे ही तेल गर्म हो गया है मैंने इसमें लहसुन भी डाल दिया है, साथ में मैंने डाल दिए हैं प्याज और उसी के साथ मैंने शिमला मिर्च भी डाल दी है। ये सारी चीज़ें एक साथ ही जो है भुन जाएंगी। इसमें तो आप गाजर, मटर, पत्ता गोभी सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने देखिए थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है। नमक डालने से ये जो सब्ज़ी है ना थोड़ा सा जल्दी जो है वो कुक हो जाती है। उसके बाद इसमें ऐड कर दिए हैं चावल।
और चावल ऐड करने के बाद इनको करेंगे अच्छे से मिक्स। और अब इसमें भाई ये देसी चाइनीज़ है तो देसी मसाले के बिना देसी चाइनीज़ कैसे बनेगा? तो मैंने इसमें सिंपल <laughs> जो हमारे देसी मसाले होते हैं वो तो ऐड किए ही हैं। साथ में मैं इसमें दो ढक्कन, छोटा ढक्कन है, सोया सॉस जो है वो ऐड कर रही हूँ। वैसे इसमें हल्का सा विनेगर भी ऐड होता है, बट मेरे हस्बैंड विनेगर मतलब इतना ज़्यादा पसंद नहीं करते, तो मैंने विनेगर ऐड नहीं किया है। यहाँ पर हमारे फ्राइड राइस बन के बिल्कुल रेडी हैं और ये बहुत अच्छे लग रहे थे। मतलब इनको तो आप वैसे भी खा लो ना, बहुत अच्छे लगते हैं। और बस अब मैं बनाऊंगी गर्मा गर्म रोटियां, क्योंकि यही मेरा लास्ट काम रह गया था रोटियां बनाने का। बाकी सारी चीज़ें जो है ना वो मैंने रेडी कर ही ली थी। तो जैसे मैं बात कर रही थी ना बच्चों के खर्चे के बारे में इससे पहले, अभी मुझे आपको मतलब बताने के लिए और खर्चे याद आ गए। तो जैसे मैंने बोला वंशिका की ड्रेस छोटी हो गई है, अब पता लगा है कि इनके हाउस ड्रेस भी छोटी हो गई है। उसके बाद पता लगा कि जो हाउस ड्रेस वाले शूज़ होते हैं वो भी छोटे हो गए हैं। तो मतलब मुझे लगता है कि हर घर में इस टाइम पे ये दिक्कत चल रही होगी ना, ये बजट इतना बिगाड़ता है ना ये वाला मंथ, बहुत हौच पौच हो जाती है सारी चीज़ें। अगर आपने कुछ सोचा भी होगा ना कि नहीं कुछ करेंगे इस बार, वो हो ही नहीं पाएगा। तो किस किस के साथ ऐसा चल रहा है कि अब एक के बाद एक खर्चे और आ रहे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने फटाफट से गर्मा गर्म रोटी बना ली है। यहाँ पर मैं आप लोगों से मिल रही हूँ नेक्स्ट डे मॉर्निंग, मतलब कि सैटरडे मॉर्निंग का ही वक्त है, बच्चे की है छुट्टी। और यहाँ पर देखिए मैंने बच्चों को उठाया भी नहीं था अभी तक, और ये वक्त होगा करीब सात बजे का। मैं थोड़ा सा जल्दी उठ गई थी क्योंकि हम लोगों को मार्केट जाना था, जैसे मैंने आपको पहले बताया जो सामान लेकर आना था, तो इसलिए मैं जल्दी उठ गई थी ताकि मैं फटाफट से अपना काम निपटा लूँ। तो ये है कि अपना जितना जल्दी हम लोग जाएंगे तो फिर उतना जल्दी वापस आ जाएंगे, क्योंकि अब इतनी धूप हो जाती है कि धूप में घूमना तो नामुमकिन है। तो बस यहाँ पर पहले सुबह की चाय बनाऊँगी और इस चाय के साथ पतिदेव को भी उठाऊँगी। सुबह उठते ही मैंने चाय नहीं पी है, इससे पहले जो मेरा एप्पल साइडर विनेगर वाला पानी मैं पीती हूँ वो मैं पी चुकी थी। मतलब अभी तो मैंने ना एक हैबिट बनाई ली है, अगर मैं गुनगुना पानी नहीं भी पी रही हूँ ना तो सुबह उठ के मैं एक दो ग्लास ना जो सिंपल पानी होता है वो भी पी लेती हूँ, क्योंकि एकदम से चाय पियो ना तो अजीब सा लगता है, फिर आपकी वही है ना हैबिट की बात हो जाती है। तो बस यहाँ पर देखिए सुबह वाली चाय बन चुकी थी, अदरक मैंने डाल दी थी, फिर मुझे याद आया कि थोड़ा सा इलायची पाउडर भी इसमें ऐड करती हूँ, तो मैंने एकदम से फिर इलायची पाउडर भी यहाँ पर ऐड कर दिया। अच्छा लगता है दोनों का टेस्ट। तो बस इसी चाय के साथ जो है इस वाले वीडियो का भी एंड करती हूँ। तो ये था छोटा सा वीडियो, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपने अगले वीडियो के साथ, तब तक ले bye bye and take care.